हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ElectronicStudy यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी btc या deled प्रथम सेमेस्टर से Model Question Paper 2019, और ये है आपका कंप्यूटर सब्जेक्ट का कंप्यूटर शिक्षण यानी कंप्यूटर टीचिंग Part 1 के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके थे। यस्टरडे मैंने देखा था, आ, हम लोगों ने देखा था उसकी जो है Part 1 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के। आज यहाँ पर Part 2 के बारे में हम पूरी तरीके से बात करने वाले हैं, भाग 2 के बारे में। तो इसमें आपके जो वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस हैं, मतलब अति लघु उत्तरीय जो आपके सवाल हैं और लघु उत्तरीय सवाल हैं, दोनों को मैंने जो है, दोनों का समावेश आपको जो है देखने को मिलेगा। वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए और जो यहाँ पर क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ उनको आप लगा करके, उनको आप करके, जी हाँ, मीन टू से उनके आंसर्स को आप जान करके तभी आप एग्जाम हॉल में जाइएगा, ठीक है। मीन टू से इंपॉर्टेंट ये आपके बहुत हैं क्वेश्चंस सारे के सारे। एंड अगर बात की जाए इसके अलावा आपके पास समय है अच्छी तरीके से तो आप जा कर के अदर ज़रूर पढ़ें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ यहीं से ही पढ़ के जाएँ, इसको ज़रूर पढ़ के जाएँ, मैं ये बोल रहा हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कि आज कौन-कौन से क्वेश्चंस हमको देखने को मिलते हैं यहाँ पे आपका। चलिए ये है आपका क्वेश्चन और इसमें लिखा हुआ है बाइट। जी हाँ, सबसे पहले लिखा है बाइट। तो ये होता है कि बाइट किसे कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि 8 बिट का जो समूह होता है बाइट को आप ऐसे लिखते हो B Y T E. 8 bit का जो समूह होता है उसको आप जो है 1 बाइट करके बोलते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आती है सीपीयू क्या है आपका, सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। वहाँ पर मैंने फुल फॉर्म बताया था आपका Part 1 में। यहाँ पर क्या है सीपीयू को आपको आप बताना होगा कि एग्जैक्टली है क्या, जिसको आप ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोलते हो, मतलब एक मस्तिष्क बोल देते हो कंप्यूटर का, या मीन टू से कि आपका जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं सब कुछ आपके सीपीयू के थ्रू होती हैं। आप अपना बुक उठाइएगा, यहाँ पर चीज़ें देखो मैं ऐसे तो बताए दे रहा हूँ कि क्या कुछ है, किताब को उठाइए, वहाँ पर इसके बारे में डिटेल में थोड़ा पढ़ के उसके बाद ही जाइएगा, ठीक है। एक वीडियो आपका जल्दी ही आएगा जिसमें फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर दोनों के लिए, दोनों लोगों के लिए मैं बता दूंगा कि how you will write in your exam, in your question paper, in your answer sheet कैसे आप लिखोगे उसके बारे में मैं बता दूंगा कि कैसे लिखना है, कितने शब्दों में लिखना है, कौन से पेन आपको यूज़ करनी है, किस तरीके का माइंडसेट बना करके चलना है, वो सब चीज़ों के, चीज़ों के बारे में होप सो मैं जल्दी ही बता दूंगा। बाकी आप पढ़ते रहिए अच्छे से जो भी चीज़ें हैं। ए एल यू के बारे में, अरिथमेटिक लॉजिक, लॉजिकल यूनिट क्या होती है, अगर ए एल यू की बात की जाए तो जो भी रीजनिंग या फिर जो भी आपकी अरिथमेटिक जो कैलकुलेशंस होती हैं, यानी कि आपके तार्किक और अंकीय गणना, उनको करने का जो काम होता है वो ए एल यू का होता है। विंडोज़ में नया फोल्डर कैसे बनाते हैं, देखिए आपका ये 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। जब आप विंडोज़, ऑब्वियसली आप विंडोज़ की बात कर रहे हो, विंडोज़ मतलब आपका कुछ भी है, कोई विंडोज़ वर्जन कोई भी आपका उसमें, तो आप क्या करते हो, कहीं भी डेस्कटॉप पर कहीं भी जो रिक्त स्थान है, जो खाली स्थान है, वहाँ पर आप जो है माउस का राइट क्लिक करिए, ठीक है। वहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे, ठीक है। वहाँ पर एक न्यू करके होगा, न्यू ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना होगा। आप ऐसे बोल सकते हो कि माउस का जो है दायां बटन क्लिक करके स्क्रीन पर एक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू करके दिखाई देगा। कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ऐसे ऐसे कई सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। फिर उसको आपको करना क्या होता है, उसमें न्यू पर क्लिक करके जो है न्यू विकल्प में आपको जो है फिर से एक ड्रॉप डाउन दिखाई देगा, ठीक है।
ड्रॉप डाउन होता है मतलब ऐसे नीचे नीचे कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। उसको एक तरीके से झरना मेन्यू भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा क्लिष्ट हिंदी है, क्लिष्ट शब्दावली है, झरना हिंदी, आप ड्रॉप डाउन लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इंग्लिश टर्म जो टर्म्स होते हैं, जो शब्द हैं वो आपके चलेंगे, इसमें कंप्यूटर में काम करेंगे, ठीक है, आप लिख सकते हो। तो उसमें फोल्डर, न्यू फोल्डर होगा, फोल्डर में न्यू फोल्डर आपको सेलेक्ट कर लेना है, नया फोल्डर आपका बन जाएगा, ठीक है। या ऐसे भी जो नए विंडोज़ आए हैं, आप ऊपर साइड में देखेंगे जहाँ पर आपकी कई सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं, वहाँ पर न्यू फोल्डर सीधे सीधे लिखा होता है। आप उस पर माउस से जा करके लेफ्ट क्लिक करके सीधे सीधे भी फोल्डर नया बना सकते हो। वेब ब्राउज़र क्या है आप अच्छे तरीके से जानते हो। वेब ब्राउज़र को लेकर के मैं पिछले उसमें बात कर चुका हूँ। वेब ब्राउज़र एक ऐसा प्रोग्राम होता क्या है जिसके माध्यम से आप जो है किसी भी वेबसाइट को जो है रीच कर रहे होते हो, पहुंच रहे होते हो। मोजिला फायरफॉक्स कुछ भी है, आपने वहाँ पर यूआरएल में यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, वहाँ पर एड्रेसेस को आ, एक तरीके से डाल करके और उसके बाद आप जो है मनमाने अपनी जो है मन चाहे वेबसाइट पर आप पहुंच जाते हो। गूगल डॉट कॉम, आप फेसबुक वगैरह चला रहे हो, कुछ भी है वहाँ पर, किसी एजुकेशनल वेबसाइट पे आप जा रहे हो तो वहाँ पर सारी चीज़ें क्या हैं उस वेब ब्राउज़र के माध्यम से आप जो है पहुँच सकते हो। कंप्यूटर शब्द का शब्द अर्थ क्या होता है, तो कंप्यूट से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है गणना करना। कंप्यूटर मेमोरी, मेमोरी किस में मापी जाती है, तो आपकी किस में होती है, बाइट में होता है, बिट में होता है, किलो बाइट में होता है, मेगा बाइट में होता है, गीगा बाइट में, जी, जी टेराबाइट में होता है, आप कुछ भी लिख लीजिए उसमें, ठीक है। सारे के सारे मेमोरी आप उसी में जो है इसमें गणना कर रहे होंगे। ये तो बात हो गई जो है कंप्यूटर की मेमोरी को लेकर के। आप किलोबाइट बोल सकते हो कि आप सीधे सीधे कि मेमोरी क्षमता को मापने की जो इकाई है वो किलोबाइट है आपकी, केबी करके। मल्टीमीडिया वो इसके तत्व, मल्टीमीडिया क्या होता है आपको पता होना चाहिए। मल्टीमीडिया मतलब जहाँ पर आपका टेक्स्ट, आप ऐसे लिख सकते हो कि सूचना है, शब्द ध्वनि की बात हो रही है, या एनिमेशन को लेकर के, या जो भी चीज़ें उनको संपादित करना, एक साथ में लेकर के आना आपका जो मल्टीमीडिया होता है। इनके तत्वों में आपका वर्ड्स भी होते हैं, आपके चित्र भी, चलचित्र होता है, आपका एनिमेशन होता है, ठीक है, ऑडियो वीडियो जो भी चीज़ें होती हैं सारी की सारी इसमें इंक्लूड होंगी मल्टीमीडिया में। 2018 डीएलएड और btc 2017 दोनों में आपका ये पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मल्टीमीडिया। फिर बात आती है आउटपुट किसे कहते हैं। आउटपुट सीधी सी बात है, कुछ भी है आपने इनपुट दिया एंड आफ्टर that आपको जो है कंप्यूटर किसी भी कार्य को आप जब कर रहे होते हैं तो उसको परिणाम के रूप में आउटपुट में दिखा रहा होता है, तो ये आपका आउटपुट हो गया। डेस्कटॉप आइकन्स क्या होते हैं, देखिए डेस्कटॉप पे आपके जो भी आइकन्स होते हैं, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, डेस्कटॉप पे आपके आइकन्स जो भी देखने को मिलते हैं वो आपके डेस्कटॉप आइकन्स होते हैं। वहाँ पे हो सकता है आपका रिसाइकल बिन हो, माई कंप्यूटर लिखा हो वहाँ पे, मैं इसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। और ऐसे डेस्कटॉप आइकन्स, बिल्कुल जो आइकन्स, और इसमें क्या होगा कि कंप्यूटर सेटिंग्स पर निर्भर करते हैं। भाई आइकन्स क्या है, माई कंप्यूटर लिखा हुआ है, मैं उसको चाहूँ तो पीसी लिख दूँ, इट्स अप टू यू और मेरे ऊपर है ये कि मैं उसको चाहूँ तो पीसी लिख दूँ, वो आप उसको रीनेम कर सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पर आप कोई भी आइकन्स आप चाहे तो शॉर्टकट्स वहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं डेस्कटॉप पर जाकर के। ओएस का काम कंप्यूटर में क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का सब कुछ काम ओएस का ही होता है। ओएस पर ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर को सही तरीके से चलाने का, जो हार्डवेयर का पार्ट होता है पूरा पूरा उसको जो है कंट्रोल करने का, नियंत्रित करने का, सारे जो पार्ट्स होते हैं उनको क्रियान्वित करने का काम ओएस का ही होता है। प्राइमरी और द्वितीय मेमोरी, रैम, रोम, आप जाकर के एक बार जो आपके टेप वगैरह होते हैं उनके बारे में एक बार देख लीजिएगा। Primary and secondary memory exactly होती क्या है, ठीक है, कि रैम आपका प्राइमरी में आएगा तो मतलब क्या है उसका, और सारी चीज़ें। ईमेल क्या है आपका, ईमेल का फुल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। इसमें कोई भी आप फाइल होती है, कोई भी इंफॉर्मेशन है जो भी आप उसको पीडीएफ के फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में, आप विन फॉर्म में या आपका विनजिप फॉर्म में या आपका जिप्ड फॉर्म में जो है कंप्रेस्ड फॉर्म में आप उसको क्या करते हो, अटैच करके उसके बाद उसको सेंड कर सकते हो किसी रिसिपिएंट को, ठीक है, रेसिपिएंट को जो भी इसको रिसीव करना चाह रहा होगा, ठीक है। एम एस आउटलुक, ध्यान दीजिएगा, एम एस आउटलुक के बारे में पूछा एक सॉफ्टवेयर है आपका एम एस आउटलुक, तो एम एस आउटलुक के बारे में बताना deled 2018 में पूछा गया था। माइक्रोसॉफ्ट का एक प्रोग्राम है, एक इंफॉर्मेशन मैनेजर आप बोल सकते हो इसको जो है, और जो विंडोज़ का एम एस आउटलुक 2010 के रूप में जो है ये कार्यान्वित है। एम एस आउटलुक के बारे में और चीज़ें आप देख सकते हो। सबसे पहली बात तो ये आपका एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है या इंफॉर्मेशन मैनेजर है, किसकी तरफ से, माइक्रोसॉफ्ट एक कंपनी है, सॉफ्टवेयर कंपनी है, उसके द्वारा जो है बताया गया। कंप्यूटर अपराध क्या होते हैं पता होना चाहिए। धोखाधड़ी वाली जो बातें होती हैं, साइबर धोखाधड़ी को लेकर के आपके डेटा को चुरा लेना, उनको जो है नष्ट कर देना, और कुछ भी है, कुछ भी आप लिख रहे होते हैं या वहाँ से कुछ उसमें हेरा फेरी या वायरसेस के थ्रू आपके डेटा को चुरा लेना, स्पैम्स के थ्रू आपका होता है, या बॉटनेट्स होते हैं, बॉट्स होते हैं, ये सारे आपके देखने को मिलेंगे। ये सारे आपके इस जो है हैकिंग की टूल्स होते हैं, या बोल लो ये वायरसेस के वो हैं, बॉटनेट्स, बॉट्स क्या होते हैं आपके, ठीक है। कंट्रोल सी किसी भी चीज़ को कॉपी करने के लिए, और control C T R L plus V ये होता है पेस्ट करने के लिए, आपको पता होना चाहिए। कंप्यूटर भाषाएं कौन सी होती हैं, मतलब ऐसी लैंग्वेजेस जिन पर कंप्यूटर आपका चल रहा होता है, उच्च स्तरीय भाषाएं क्या होती हैं आपके, उसमें जो है सी है या कुछ भी है आपका, जावा है, जो भी है, कौन सी लैंग्वेजेस हैं वो आपको पता होना चाहिए। सर्च इंजन क्या होता है, जैसे गूगल हो गया आपका जो है, याहू सर्च इंजन है, गूगल है, तो सर्च इंजन में आप अपने मन मनचाहे तरीके से वर्ड्स को आप फाइंड आउट करते हो, आपने तुरंत गूगल डॉट कॉम कहते हैं ना कि कुछ भी है तो गूगल बाबा पे सर्च करो जा करके, ठीक है। तो तुरंत क्या होता है, गूगल में आप जा करके सर्च करते हो और वो चीज़ आपकी जो आपके सामने होती है। इसके अलावा बहुत सारे बिंग है आपका जो है, याहू है, कई सारे सर्च इंजन है, सैकड़ों सर्च इंजन है जो आपके विद्यमान है। वो बात अलग है, आप लोग जो है गूगल के बारे में ज़्यादा जानते हैं, वो ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है तो आपको उसके बारे में ज़्यादा पता होता है। नाउ माइक्रोसॉफ्ट के बारे में एक बार देख लीजिएगा कि माइक्रोसॉफ्ट क्या है। जी हाँ, एक जो है विश्व स्तरीय आपकी सॉफ्टवेयर निर्माता कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट। जो भी आप विंडोज़ एट, विंडोज़ टेन जो भी आप चला रहे होते हैं, माइक्रोसॉफ्ट के जो ऑफिस है, एम एस एक्सेल है, जो भी चला रहे होते हैं, सब कुछ माइक्रोसॉफ्ट का है, ठीक है। इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? एक ब्राउज़र है, एक वेब ब्राउज़र है। इसके माध्यम से आप कैसे चीज़ों तक, अपने वेबसाइट्स तक, जो भी आप चाहते हैं, आप अपने अकॉर्डिंगली आप वेबसाइट तक जा कर के पहुंच सकते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर वो बात अलग है, यूज़ बहुत कम होता है। मोजिला फायरफॉक्स आपका है या फिर गूगल क्रोम वगैरह हो गए, सफारी है, ये सारे ब्राउज़र्स आपके ज़्यादा यूज़ होते हैं इस समय को लेकर के अगर बात की जाए तो। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे लिखा हुआ है one zero two four G B, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट में कितना टेराबाइट होता है, तो वन टी बी में कितना होता है आपका वन ज़ीरो टू फोर। वहीं अगर वन जी बी में बात की जाए तो one zero two four M B हो जाएगा। पी डी एफ क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है, ध्यान रखिएगा, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। ईमेल क्या है आपका? इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। अभी अभी मैंने बताया आपका कि इलेक्ट्रॉनिक मेल में आप क्या कुछ लिख सकते हो। I P O का पूरा नाम क्या है? इनपुट प्रोसेस आउटपुट होता है, ध्यान दीजिएगा। इनपुट, आपने कुछ भी इनपुट दिया, प्रोसेस हुआ एंड then output. तो इसको ऐसे भी लिखते हैं कि input processing and output cycle करके भी आप बोल देते हो कभी कभी। तो ये बातें हो गई I P O को लेकर के आपका। फिर बात आती है डब्ल्यू ए एन। इस वैन का आकार क्या होता है? ये वैन वो वाली नहीं है, डब्ल्यू एन वैन है। मैंने बोला था आपका जो नेटवर्किंग की बात होती है, आपका कंप्यूटर नेटवर्क तो तीन टाइप से मेन देखने को मिलते हैं आपका LAN, MAN and WAN. Local area network, metropolitan area network and third one is wide area network. तो इसमें क्या होता है, संपूर्ण विश्व में या जो आपका फैला होता है, जो आपका इंटरनेट है ना, वो डब्ल्यू ए एन आप बोल सकते हो, डब्ल्यू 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 को वर्ल्ड वाइड वेब ही आपका वैन एक तरीके से, इंटरनेट ही आपका वैन है। लैन आपका किसी एक ऑफिस तक सीमित होता है, मैन आप एक मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क थोड़ा सा उससे बढ़ करके आप सोच सकते हो, और जो सबसे बड़ा आकार होता है वैन का होता है। एम एस एक्सेल क्या है, एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है आपका जो है, उसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिएगा। पावर पॉइंट क्या है, जो प्रेजेंटेशन इस समय जो आप देख रहे हो ये चीज़ पावर पॉइंट पर बनाई गई है, ठीक है। उसके बाद इसको पीडीएफ में चेंज कर दिया गया है। तो ये आपका पावर पॉइंट का हो गया। कंप्यूटर में कंट्रोल स्क्रीन का काम क्या होता है आपका, तो होता ये है कि जब आप कंट्रोल स्क्रीन की बात करते हो तो कंप्यूटर के हर घटक को जो है मैनेज करने का काम करती है। कंप्यूटर मेमोरी में जानकारी लेती है, पढ़ती है, उसे सिग्नल्स को भेजने का काम करती है। ये सारी चीज़ें। कंट्रोल यूनिट पता है आपका कहाँ होता है? मैंने बोला था ना सी यू का फुल फॉर्म आप याद रखें। कंट्रोल स्क्रीन पूछा है इसमें, वैसे वैसे कंट्रोल स्क्रीन नहीं, कंट्रोल यूनिट होगा। स्क्रीन कुछ नहीं होता है आपका, कंट्रोल यूनिट होगा, यूनिट है ये। आप जब सीपीयू की बात करते हो ना तो उसमें मैंने बोला था आपका एलयू भी होता है और सीयू भी होता है, कंट्रोल यूनिट भी होता है, ठीक है। वहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। नाउ नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं आपके, देखिए प्रिंटर के टाइप्स आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसी में नॉन इम्पैक्ट आपके आपके लेज़र जेट प्रिंटर जो होते हैं वो सारे प्रिंटर के टाइप देखने को मिल जाएंगे। बायोस क्या है, B I O S, basic input output system, इसको लेकर के हम बात कर चुके थे। बायोस एक बार जरूर देख लीजिएगा। सुपर कंप्यूटर, इंडिया का सुपर कंप्यूटर इस समय कौन है, एक बार थोड़ा, और विश्व का क्या है, ठीक है, आपके निहाने टू या जो भी है वहाँ पे एक बार उसको चेक कर लीजिएगा कि सुपर कंप्यूटर है क्या, चाइना का ही है इस समय जो सुपर सबसे आगे है। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर हार्डवेयर होते क्या हैं, सिंपल सी चीज़ है। वेबसाइट में होम पेज का अर्थ क्या होता है, होम पेज आपको पता होना चाहिए कि आपको जो है रिडायरेक्ट करता है अदर पेजेस पर। प्राचीन समय में गणना के लिए प्रयोग में लाया जाता था अबेकस, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, चलिए छोटा कर देते हैं थोड़ा इसको, अब दिख रहा होगा। अबेकस। कंप्यूटर प्रोसेसिंग स्पीड जो है वो गीगा हर्ट्ज मेगा हर्ट्ज में आप मापते हो। उसके बाद बात आती है कंप्यूटर पर किसका सिद्धांत लागू होता है, तो एनालिटिकल इंजन का लागू होता है। रियल ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, देखिए आप जब ओएस की बात करोगे ना, ऑपरेटिंग सिस्टम, तो वहीं पे आपको जो है रियल ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाएगा। तो इसमें कुछ ज़्यादा अंतर आपका नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम जब आपको पता है तो आप रियल ऑपरेटिंग सिस्टम को जो है आप डिफाइन करने में समर्थ होगे। इसको वास्तविक ऑपरेटिंग सिस्टम भी बोलते हैं। बोल सकते हो कि अनेक निर्देशों या आपका अनेक जो रियल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो अनेक निर्देशों का समूह होता है आपका, या संयोजन होता है, जो सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर की क्रियाओं के मध्य आपका एडजस्टमेंट या सामंजस्य स्थापित करके जो है कंप्यूटर प्रणाली को और अच्छी तरीके से यूज़ करने के लिए सुगम बनाता है। आप ऐसे बोल सकते हो, ये यूज़ करने के लिए जो है आपका आपके सामने एक तरीके से पेश करता है या आपके लिए बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म बना करके रखता है, ठीक है। ये चीज़ आप उसमें जो है इंक्लूड कर सकते हो। ये तो रियल ओएस हो गया आपका। एंड नोटपैड क्या है, बिल्कुल नोटपैड पे आप क्या कुछ काम करते हो अच्छे तरीके से लिखिए उसमें। जैसे ही आप देखेंगे अपना बुक खोल के नोटपैड के बारे में बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी कि नोटपैड आपका है क्या। आप बता दोगे कि जो है एक आपका सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, उसमें जो फॉर्मेट होता है वो आपका dot T X T text के फॉर्म में आपका सेव होता है। ये सारी चीज़ें। आइकन क्या होते हैं आपके, स्पैम क्या है, स्पैम क्या है, वायरसेस क्या होते हैं। स्पैम एक असंगत अनचाहा ईमेल होता है, ध्यान रखिएगा। स्पैम से आपकी जानकारियाँ चुराई जा सकती हैं। वायरस का एक प्रकार आप मान सकते हो या जो भी चीज़ है। एनिमेशन में क्या होता है आपका, एक बार अपने जो है आ, बुक से इसको देख लीजिएगा। वहाँ पे क्या होता है, जैसे टू डी एनिमेशन होता है, थ्री डी एनिमेशन होता है, आपके सामने जो छवियाँ प्रकट होती हैं, मॉडल छवियाँ प्रकट होती हैं, वो सारी चीज़ें एनिमेशन होती हैं। माई नेटवर्क प्लेसेस में क्या कुछ होता है, तो जब आप बात करते हो माई नेटवर्क प्लेसेस की, तो वहाँ पर आपका आ, देखने को मिलेगा जब आप कौन सी चीज़ आप इंस्टॉल किए हो, कौन सी आप अनइंस्टॉल किए हो, फाइल फोल्डर्स को आप वहाँ पर जा कर के देख सकते हो। सारी चीज़ें आपकी माई नेटवर्क प्लेसेस में दिख जाएंगी, ठीक है। कौन सा कनेक्शन है, क्या कुछ है आपके कंप्यूटर से जुड़ा हुआ, कंप्यूटर नेटवर्क के उपकरण क्या होते हैं, हब हो गया आपका, स्विच राउटर है, सारी चीज़ें जो है वो आपकी एक कंप्यूटर नेटवर्क में आपका एक कंप्यूटर भी आ जाएगा, केबल्स भी आ जाएंगे, सारे के सारे उपकरण उसी में देखने को मिलते हैं। एक है आपका कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पेज पे कर करके, वो आपका एप्पल ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित है। कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बैबेज। वाईमैक्स क्या है, एक दूरसंचार तकनीकी होती है आपकी। तक इस, तक, इस तकनीकी के माध्यम से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर को बिना तारों के माध्यम से संपर्क स्थापित किया जाता है, वाईमैक्स। जी हाँ, कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ना मॉडेम द्वारा होता है। नाउ ये आपका लघुत्तरीय सवाल है। अब कंप्यूटर का अर्थ पता होना चाहिए आपको कि कंप्यूटर शब्द से बना है, गणना करना मतलब होता है कंप्यूटर क्या है, सब चीज़ें आपको बताना, वहाँ पे विशेषता क्या है, लाभ क्या है कंप्यूटर से। फिर कंप्यूटर की, कंप्यूटर का विकास है उसकी पीढ़ियों को लेकर के कि आपका जब फर्स्ट पीढ़ी आपकी शुरू हुई, प्रथम पीढ़ी जो है वो 1942 से, कहीं कहीं डेट आपकी चेंज मिल सकती है, ठीक है। प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी 1955 से, उसके बाद तृतीय पीढ़ी आपकी चौंसठ से, फिर आपकी चतुर्थ 1975 से आई, 90 से आपकी पंचम पीढ़ी शुरू हुई, ठीक है। तो ऐसे आप जो जितनी भी पीढ़ियाँ हैं उसको बारे, उसके बारे में आप जो है यहाँ पर बताएंगे। हार्ड डिस्क ड्राइव HDD क्या होती है, हार्ड, हार्ड डिस्क ड्राइव क्या होती है, तो डेटा को स्टोर करने के लिए एक बार जा कर के आप देखिएगा अपने बुक में, वहाँ पर ये आपको HDD लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। फिर बात आती है हार्ड डिस्क ड्राइव हो गया। एंड now modem का अर्थ क्या होता है, अभी अभी ऊपर मैंने हम लोगों ने देखा कंप्यूटर को किस तरीके से इंटरनेट कनेक्टिविटी वाली जो बात होती है। प्रिंटर के प्रकार ये भी आपको पता होना चाहिए, इंकजेट प्रिंटर, लेज़र प्रिंटर होते हैं या नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं, इम्पैक्ट होते हैं, वो सारे क्या हैं आपके प्रिंटर के प्रकार हो गया। ऑनलाइन कम्युनिकेशन क्या होता है, ऑनलाइन कम्युनिकेशन, जी हाँ, जैसे मैं जब लाइव क्लासेस लेता हूँ तो मैं ऑनलाइन कम्युनिकेशन हो रहा होता है, आप सीधे सीधे एग्जांपल वहाँ पर दे सकते हो ऑनलाइन कम्युनिकेशन का। उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। फिर है सर्च इंजन के बारे में, आप कुछ भी दे दिए, गूगल याहू, अभी हमने बात की जो है उसको लेकर के कि सर्च इंजन आपका एग्जैक्टली है क्या, तो आप बताइए कि जिसके द्वारा किसी भी विषय से संबंधित विश्वव्यापी सूचनाएं आसानी से और शीघ्रता से आप प्राप्त कर सकते हो। सर्च इंजन हो गया। एंटीवायरस क्या है, वायरस जो चीज़ें होती हैं उनको काउंटर करने के लिए आपका एंटीवायरस जो है देखने को मिलता है। कई सारे एंटीवायरस हैं, उनके आप नाम लिख सकते हो, ठीक है। कैस्परस्काई हो गया आपका जो है, कोई खील है, सारे एंटीवायरस के नाम है आपके। एम एस वर्ड क्या है, कैसे काम होता है उसके बारे में, नेटवर्क टोपोलॉजी, स्टार बस, आपका ट्री टोपोलॉजी, ये पढ़ के ज़रूर जाइएगा नेटवर्क टोपोलॉजी के बारे में भी। वेबसाइट क्या है, विंडोज़ एक्सप्लोरर क्या है, विंडोज़ वेबसाइट क्या है, M S DOS, Microsoft disk operating system होता है एम एस डॉस। देन बात आती है लॉगिन एंड लॉग आउट को लेकर के। लॉगिन करते हो आप फेसबुक पे लॉगिन किए एंड फिर लॉग आउट कर दिए, अपनी इन्फॉर्मेशन से आप बाहर आ गए छोड़ करके वहाँ पे। फिर लिखा हुआ है कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग हेतु सॉफ्टवेयर, एम एस वर्ड है, पेज मेकर हो गया आपका जो है, आप किसी भी, भी टाइप कर सकते हो आप जो है, आप इवन नोटपैड पे, नोटपैड प्लस प्लस पे कहीं पे भी टाइप कर सकते हो, उन सबके नाम लिख सकते हो आप। इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के नाम, विभिन्न ऑफिस पैकेजेस क्या होते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, एक्सेस, आप पावर पॉइंट कुछ भी लिख दे उसमें सारे के सारे इंक्लूड होंगे। कंप्यूटर नेटवर्क, मीडिया प्लेयर का प्रयोग, अपलोड क्या है, कोई भी चीज़ आप अपलोड कर रहे होते हो आपको अच्छी तरीके से पता है, आप बस उसको शब्दों में चेंज करना होता है। स्क्रॉल बार क्या होता है, बुक में देखिएगा चीज़ें मिलेंगी। कंप्यूटर नेटवर्क के प्रकार, लैन मैन वैन, अब बता दीजिएगा वहाँ पे लैन क्या है, मैन क्या है, वैन क्या है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस क्या होता है, जहाँ पर आप डेटाबेस वगैरह को जब क्रिएट कर रहे होते हैं। पेन ड्राइव क्या है, एक आपकी डिवाइस है जहाँ पर क्या करते हो आप जो है स्टोरेज यूनिट है, आप बोल सकते हो एक स्टोरेज यूनिट है, एक हार्ड एक हार्डवेयर है आपका जिसमें आप स्टोरेज स्टोर करते हो फाइल्स, फोल्डर्स को, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को। वीडियो फाइल या वीडियो को किस प्रकार अपलोड किया जाता है।
आपके बुक में आपको मिल जाएगा। सिंपल सा है, क्या होता है, ब्राउज़ करके ऑप्शन होता है, मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूँ। ब्राउज़ करके होता है, जब आप ब्राउज़ करोगे तो आपका डेस्कटॉप पे लेकर के जाएगा। डेस्कटॉप से आप जहीं कहीं भी, भी कहीं पर भी फोल्डर में रखे होंगे उसको आप वहाँ से फेच कर लीजिए, उसको वहाँ से अपलोड, अपलोड का ऑप्शन आएगा, फिर अपलोड कर देना है, वो वहाँ से चला आएगा, उठाएगा, ठीक है। डेस्कटॉप के विभिन्न अवयव क्या है, जब हम बात करते हैं तो विभिन्न अवयव जो होते हैं आपके डेस्कटॉप के, माई कंप्यूटर वगैरह वहीं पर रखा होता है आपका, या जो भी चीज़ें रिसाइकल बिन वगैरह वहीं पर देखने को मिलता है। स्टोरेज यूनिट या स्मृति, मेमोरी क्या होती है यहाँ पर पूछा है। तो दोस्तों ये थे आपके जो है लघुत्तरीय सवाल। यहाँ पर आपका जो है वीडियो पार्ट टू जो है ख़त्म होता है। वीडियो को शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके। और संस्कृत के लिए मैंने बोला है, प्रीवियस ईयर का मैंने मॉडल पेपर बनाया था, उसको आप उठाइए, 2018 संस्कृत मैंने सॉल्व करवा दिया है, उसको लीजिए, आपका काम हो जाएगा। मैं हर बार बोल रहा हूँ, फिर भी बोल रहा, अभी भी बोल रहा हूँ। बाकी क्वेश्चन पेपर में आप कैसे लिखोगे वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। इतना ही था आज के इस वीडियो में। Thanks for watching this video.